हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। देखिए आज की इस वीडियो में देखिए हम एक टॉपिक जो है डिस्कस करेंगे। देखिए ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है pharmacist एग्जाम में और ड्रग इंस्पेक्टर में है, और मतलब जो फार्मा कॉम्पिटिटिव आपको जितने भी एग्जाम से एक क्वेश्चन Flocculated suspensions या deflocculated suspensions के ऊपर आता है। देखिए क्वेश्चन किस, किस टाइप से आता है, देखिए पहले मैं आपको क्वेश्चन बताती हूँ किस टाइप से आता है। क्वेश्चन देखिए इस टाइप से आता है आपका, which is incorrect statement for flocculated suspensions. ठीक है, तो आपको स्टेटमेंट्स दिए होते हैं, आपको करेक्ट इनकरेक्ट फाइंड आउट करना होता है। ठीक है, तो हम एक बार इनकी देखेंगे Flocculated और deflocculated suspensions में क्या डिफरेंस है। ओके, ठीक है, और स्टार्ट करने से पहले देखिए अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस टाइप के इंपॉर्टेंट जो टॉपिक होते हैं pharmacist एग्जाम के लिए जो इंपॉर्टेंट होते हैं हम अपने चैनल पर डिस्कस करते रहते हैं। एमसीक्यूज़ है, वन के क्वेश्चन हैं, हम अपने चैनल पर डिस्कस करते हैं। तो किसी भी फार्मा एग्जाम्स का preparation कर रहे हैं, चैनल पर नए आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जाने वाले वीडियोस होते हैं नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। देखिए स्टार्ट करते हैं। देखिए Flocculated suspensions है लिखा है एक तरफ और एक तरफ है नॉन Flocculated, या फिर आपको deflocculated भी मिल जाएगा कहीं कहीं पे। ठीक है, नॉन Flocculated लिखा और deflocculated एक ही बात है, दोनों अलग नहीं है। ठीक है, तो हम अभी नॉन Flocculated ही बोलेंगे। ठीक है, deflocculated भी बोल सकते हैं इसको। देखिए Flocculated suspension में एक तो आपको देखिए एफ से Flocculated और एफ से, एफ से ही आप फास्ट याद रखिए। ठीक है, इसमें जो रेट ऑफ सेडिमेंटेशन आपका होगा इसमें मतलब फास्ट होगा, सेडिमेंट भी बनेंगे तो वो भी रैपिडली फॉर्म्ड होंगे, तो आपको एक ना एफ से फास्ट याद रखिए कि Flocculated में आपको फास्ट याद रखना है। ठीक है, आप देखिए Flocculated suspensions के बारे में, particle form loose aggregate and form a network like structure. ठीक है, और जो नॉन Flocculated इसमें क्या पार्टिकल एग्जिस्ट है सेपरेट एंटिटीज, और जो Flocculated suspension में रेट ऑफ सेडिमेंटेशन क्या होता है, हाई होता है। ठीक है, इसका रेट ऑफ सेडिमेंटेशन ज़्यादा होता है, हाई होता है, और इसमें नॉन Flocculated में रेट ऑफ सेडिमेंटेशन कम होता है, लो होता है। Flocculated में क्या होता है, सेडिमेंट is rapidly formed. ठीक है, रेट ऑफ सेडिमेंटेशन हाई है तो इसमें सेडिमेंट जो होता है रैपिडली फॉर्म्ड होंगे, और जो नॉन Flocculated है उसमें क्या करना है, जो सेडिमेंट होते हैं वो स्लोली धीरे धीरे बनेंगे। नेक्स्ट है sediment is easy to redisperse, इनको डिस्पर्स करना ईजी होता है। Flocculated में जो सेडिमेंट बनते हैं उनको डिस्पर्स करना मतलब कि बहुत आसानी से उनको डिस्पर्स कर सकते हैं, और जो नॉन Flocculated है उसमें सेडिमेंट जो होते हैं उनको डिस्पर्स करना क्या होता है, डिफिकल्ट होता है। ओके, यहाँ तक हो गया आपका। अभी नेक्स्ट पॉइंट है सेडिमेंट is loosely packed. इसमें देखिए लूजली पैक है जब भी तो इनको आसानी से डिस्पर्स कर सकते हैं ना, तो इसमें सेडिमेंट लूजली पैक्ड होता है, does not form a hard cake, इसमें हार्ड केक नहीं बनता किसमें, Flocculated suspension में। और नॉन Flocculated में क्या होता है, सेडिमेंट बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं और hard cake is formed. Okay, next super supernatant liquid clear होता है Flocculated में। ठीक है, इसमें रेट ऑफ सेडिमेंटेशन हाई है, सेडिमेंट बहुत ही जल्दी जल्दी से बनेंगे तो इसमें सुपरनेटेंट लिक्विड जो है आपका क्लियर होगा, और जो नॉन Flocculated है उसमें क्लियर नहीं होता। बाकी देखो आपको ना एक की प्रॉपर्टीज पता होंगी ना, दूसरे की सिर्फ आपको अपोजिट ही करनी है, कुछ भी नहीं करना।
नेक्स्ट है floccules stick to side of the bottles, bottles के साइड में चिपक जाते हैं। इसमें क्या होता है, floccules do not stick to the side of the bottle, इसमें चिपकते नहीं हैं। नेक्स्ट जो नेक्स्ट है suspension is not pleasing in appearance, appearance में मतलब ये प्लीजिंग नहीं होता और इसमें जो suspension जो होता है प्लीजिंग होता है देखने में। ओके, ये आपका हो गया। ओके, अभी आपका ये हो गया Flocculated suspension और नॉन Flocculated suspension के बारे में। ओके, अब आपको याद रह जाएगा इसमें क्या है, रेट ऑफ सेडिमेंटेशन हाई है, सेडिमेंट बहुत ही रैपिडली फॉर्म्ड होंगे, उनको डिस्पर्स करना इजी होता है, हार्ड केक की फॉर्मेशन नहीं होती, सेडिमेंट लूजली पैक्ड होते हैं, सुपरनेटेंट लिक्विड क्लियर होता है। ओके, ये और जो नॉन Flocculated में हमने क्या करा, रेट ऑफ सेडिमेंटेशन स्लो है, इसमें कम है, तो सेडिमेंट क्या होंगे, धीरे धीरे फॉर्म होंगे, तो उनको रिडिस्पर्स करना डिफिकल्ट होता है, हार्ड केक की फॉर्मेशन होती है क्योंकि सेडिमेंट बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं, supernatant liquid is not clear, clear नहीं होता। ओके, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं आपको सेडिमेंट जो Flocculated suspension और नॉन Flocculated suspension के बारे में देखने हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ से बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन एक क्वेश्चन बन जाता है, या इसलिए यहाँ पर मैं ये टॉपिक आपके लिए लेके आई हूँ, ठीक है। अभी देखिए क्वेश्चन आपका किस टाइप से आता है, क्वेश्चन देखिए ऐसे आता है, which is incorrect statement for flocculated suspension. अभी आपने Flocculated suspension के बाद सारी सारी बातें पढ़ी है कि रेट ऑफ सेडिमेंटेशन क्या है, इसमें हाई है, है ना, सेडिमेंट बहुत ही रैपिडली फॉर्म्ड होते हैं, उनको डिस्पर्स करना ईजी होता है और इसमें हार्ड केक की फॉर्मेशन नहीं होती, सेडिमेंट लूजली पैक्ड होते हैं, सुपरनेटेंट लिक्विड क्लियर होता है, suspension is not pleasing in appearance, floccules जो होते हैं साइड में चिपक जाते हैं। ओके, और इसमें जो पार्टिकल होते हैं वो क्या प्रे-, कैसे प्रेजेंट होते हैं, इसमें पार्टिकल जो होते हैं लूज एग्रीगेट में प्रेजेंट होते हैं, एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर्स इसमें बना लेते हैं, ठीक है। ये आपका Flocculated के बारे में सारे बातें पता है। अभी आप इसका क्वेश्चन देखिए, देखिए इसमें ऑप्शंस में मिला आपको particle form loose aggregate structure, next देखिए sediment is loosely packed, next में है सेडिमेंट इज फॉर्म्ड स्लोली या sediment is easy to redisperse, ठीक है। तो अभी मैंने आपको स-, सारी बातें बता दी इसके बारे में। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देना, हाँ पता भी तो लगे कि आपने कितना सीखा इस वीडियो से, है ना, ठीक है। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.